सर नमस्ते।
अरे आओ ऋषभ, श्रुति श्रुति तुम इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, इधर अरे तुम लोग तो आ गए, पर विजय नहीं आया दो दिन से, पता कहाँ है?
जी सर, उसकी माँ का एक्सीडेंट हो गया है। उसकी माँ की तबीयत ठीक नहीं।
बहुत चोट आई क्या? तुम लोग उसे देखने गए थे?
जी, अस्पताल में भर्ती हैं, खून भी चढ़ाना पड़ेगा उनको।
किसने दिया उनको खून?
अरे बाज़ार से खरीद के लाए होंगे, दवा की दुकान से।
अरे नहीं ऋषभ, दवाओं की तरह दवाओं की दुकान पर खून नहीं मिलता है, क्योंकि आज तक किसी कृत्रिम तरीके से खून बनाना संभव नहीं हुआ है। जब भी ज़रूरत पड़ती है ना श्रुति, तब इसको एक इंसान से निकालकर दूसरे इंसान में चढ़ाना पड़ता है।
अच्छा, तभी विजय बता रहा था, वो और उसके चाचा खून लेने ब्लड बैंक गए थे।
ब्लड यानी खून का एक बैंक होता है क्या?
तब तो पासबुक भी होती होगी।
अरे नहीं, ऐसा बैंक नहीं भाई, ऐसा बैंक नहीं। ये तो वो जगह है जहाँ खून निकालकर खास किस्म की बोतलों में इकट्ठा किया जाता है।
खास किस्म की बोतलों में क्यों?
अब देखो श्रुति, ऐसा कि खून जब हमारे शरीर से निकलता है तो चार पाँच मिनट तो जम जाता है, तो फिर इसे चढ़ाएँगे कैसे? तो यहाँ ये करते हैं कि खून को निकाल करके इन बोतलों में जिनमें घोल भरा रहता है उसमें इकट्ठा कर देते हैं, और जब ज़रूरत पड़ती है तो इसको सप्लाई कर देते हैं।
इसका मतलब खून नहीं, खून देने वाले मिलते हैं ब्लड बैंक में।
नहीं, विजय तो बता रहा था परिवार के किसी आदमी को ही खून का दान करना पड़ता है।
आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो वैसे ऋषभ तुम, लेकिन जब कभी ऐसा हो कि परिवार के लोग पहले से खून दे चुके हों या उनका खून नहीं मिलता हो, तो ऐसे में किसी आसपास के परिचित या अनजान व्यक्ति का खून भी मिलान के बाद, जांच के बाद लिया जा सकता है। जानती हो कि खून को लेने से पहले उसके खून की जांचें भी करनी पड़ती हैं। इससे ऐसे नहीं कि खून निकाला और चढ़ा दिया, बहुत सारी जांचें करनी पड़ती खून की।
इसका मतलब खून को निकालने के बाद उसकी जांच भी करते हैं चढ़ाने से पहले?
बिल्कुल बिल्कुल, बिना जांच के तो खून चढ़ाया ही नहीं जाता। अब देखो मैं अब हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो ऋषभ।
और नहीं, और नहीं तो क्या, बहुत सारी जांचें करने के बाद ही खून चढ़ाया जाता है।
देखो ऐसा है कि खून लेने के बाद और उसे चढ़ाने से पहले बहुत सारी जांचें करनी होती है। एक तो जांच होती है रक्त वर्ग की जांच, दूसरा चढ़ाने से पहले खून में पीलिया के रोगाणु और खास तरह से एड्स, एड्स जानते हो, एड्स के रोगाणु के लिए जांच करी जाती है। उसके बाद फिर दोनों के खून को मिला के देखा जाता है, ये देखा जाता है कि दोनों का खून एक दूसरे को सूट करेगा कि नहीं करेगा, तब इस खून को चढ़ाने के लिए दिया जाता है। और ये मिलान, इसे जानते हैं क्या कहते हैं? इसे कहते हैं रक्त का मिलान या क्रॉस मैचिंग हाँ हाँ देखो श्रुति, ऐसा होता है कि जब खून देना होता है किसी दूसरे व्यक्ति को तो एक जो खून दे रहा है और जो खून ले रहा है, दोनों के खून को मिला के देखते हैं।
क्रॉस मैचिंग ये क्या होता है?
अगर दोनों के खून को मिलाने से थक्का नहीं जमा तो यह माना जाता है कि जो आदमी खून दे रहा है और जो आदमी खून ले रहा है तो देने वाले का खून लेने वाले को सूट कर जाएगा।
विजय की माँ को खून किसने दिया?
विजय के मामा जी ने।
क्यों?
क्यों भाई? मामा जी ने क्यों दिया? उनके पापा ने क्यों नहीं दिया भाई?
सर उनका कहना था कि विजय के पापा का विजय की माँ के खून से मेल नहीं खाया।
अच्छा अच्छा इसका मतलब ये होगा कि उनका रक्त वर्ग कोई दूसरा होगा, इनका रक्त वर्ग कोई दूसरा होगा।
अरे माँ का ब्लड ग्रुप था बी पॉजिटिव और पापा का ब्लड ग्रुप था ए पॉजिटिव।
हम्म।
ये ब्लड ग्रुप पॉजिटिव नेगेटिव ये सब क्या है?
अरे ऋषभ थोड़ी बताएगा, ये तो मैं बताता हूँ। देखो, हमारे खून के दो हिस्से होते हैं, दो हिस्से ना, एक होती है रक्त कोशिकाएँ और दूसरा क्या होता है?
जी।
दूसरा होता है प्लाज्मा यानी पतला भाग। अब तुम बता सकती हो श्रुति, तुम बताओ कि कौन कौन सी रक्त कोशिकाएँ होती हैं?
जी लाल रक्त कोशिकाएँ और सफ़ेद रक्त कोशिकाएँ।
और प्लेटलेट भूल गई।
हाँ प्लेटलेट।
हाँ। देखो अब मैं दिखाता हूँ। रक्त कोशिकाएँ होती हैं कौन सी? एक लाल रक्त कोशिकाएँ, सफ़ेद रक्त कोशिकाएँ और प्लेटलेट। और दूसरा हिस्सा होता है प्लाज्मा का पतला भाग, रक्त का पतला भाग जिसे हम कहते हैं प्लाज्मा। तो इन्हीं लाल रक्त कोशिका, रक्त कोशिकाएँ देखी तुमने? देखी? इन्हीं लाल रक्त कोशिकाओं पर होते हैं एंटीजन। अब जैसे कि एंटीजन होते हैं दो तरह के, ए और बी। तो जब ए और बी दो एंटीजन होते हैं तो इनसे चार प्रकार के ए बी रक्त वर्ग बनते हैं, समझे?
दो प्रकार के एंटीजन और चार तरह के रक्त वर्ग वो कैसे सर?
आ, मैं समझाता हूं, देखो अब तुम इसे देखो। हमने क्या बताया तुम्हें कि एंटीजन जो होता है वो होता है लाल रक्त कोशिका की दीवार पर। अब इधर देखो, ये देख रहे हो, ये है लाल रक्त कोशिका, इस पर है ए एंटीजन, तो ये होगा ए रक्त वर्ग। क्या होगा?
ए
ए रक्त वर्ग। और इसके खिलाफ इसके प्लाज्मा, ये प्लाज्मा है पीला कलर, इसके प्लाज्मा में बी एंटीबॉडी होगी। तो ए रक्त वर्ग में लाल रक्त कोशिकाओं पर हुआ ए एंटीजन और प्लाज्मा में बी एंटीबॉडी।
बी एंटीबॉडी।
अब इधर देखो, ये दूसरा रक्त वर्ग है, इसमें क्या है? इसमें लाल रक्त कोशिकाओं पर है कौन सा antigen?
B N
B antigen. तो ये कौन सा रक्त वर्ग होगा?
बी।
बी। और इसके उलट प्लाज्मा में कौन सी एंटीबॉडी है? A antibody.
A
B antigen लाल रक्त कोशिका पर और ए एंटीबॉडी प्लाज्मा में रक्त वर्ग हुआ कौन सा? बी।
अब इधर देख लो, ये बिल्कुल नई चीज़ लगेगी तुमको। यहाँ देखो, यहाँ देख लो, ए एंटीजन, बी एंटीजन दोनों ही लाल रक्त कोशिकाओं पर हैं और प्लाज्मा में कोई एंटीबॉडी नहीं है। ये होता है कौन सा? ए बी रक्त वर्ग। बहुत कम लोग होते हैं इस रक्त वर्ग के, लेकिन होते तो हैं। आ, इसके अलावा भी एक रक्त वर्ग हो सकता है। और ऋषभ तुम बताओगे क्या हो सकता है, कौन सा रक्त वर्ग होगा? भाई हमने बताया कि ए हो एंटीजन तो ए होगा, बी एंटीजन हो तो बी होगा, ए बी हो तो ए बी, दोनों हो तो ए बी होगा। तो अब चौथा जो रक्त वर्ग होगा उस पर कौन सा, किस तरह का वो होगा?
ओ रक्त वर्ग।
ओ रक्त वर्ग। ओ रक्त वर्ग में क्या होना चाहिए?
ओ रक्त वर्ग में
नहीं नहीं समझ में आता, देखो मैं बता दूँ। ओ रक्त एक ऐसा रक्त वर्ग होता है जिसमें कोई भी एंटीजन लाल रक्त कोशिकाओं पर नहीं होता। इसका मतलब ओ का मतलब ज़ीरो, कोई एंटीजन नहीं है। तो प्लाज्मा में क्या होगा? दोनों प्रकार की एंटीबॉडी होंगी।
प्रकार की एंटीबॉडी होंगी।
तो इस प्रकार ओ रक्त वर्ग में रक्त कोशिकाओं पर कोई भी एंटीजन नहीं है और प्लाज्मा में दोनों प्रकार की एंटीबॉडी हैं। तो अब हुए ना चार तरह के रक्त वर्ग। हाँ
जी।
जी।
बता सकते हो कौन कैसा, याद करके बताओ।
ए ए बी
बी और ओ।
बिल्कुल सही, ए बी ए बी और ओ, ये चार तरह के आर एच एंटीजन, अब चार तरह के रक्त वर्ग होते हैं।
सर लेकिन विजय की माँ का ब्लड ग्रुप तो ए पॉजिटिव था, ये पॉजिटिव नेगेटिव क्या होता है?
हाँ, पॉजिटिव का मतलब होता है ए का मतलब, ए पॉजिटिव मतलब हुआ A R H positive. R H का ये आर एच भी एक तरह का एंटीजन है, है ना। तो ये एंटीजन को आर एच क्यों कहते हैं जानते हो? क्योंकि सबसे पहले इसे रीसस प्रजाति के मन, बंदर में खोया गया था।
नहीं।
तो चूँकि रीसस प्रजाति के बंदर में खोजा गया था, इसलिए उसी के नाम के हिसाब से इसका नाम रख दिया गया आर एच। तो बहुत सारे लोग हमारे यहाँ के करीब 70-80 परसेंट जो आबादी है उसमें ये आर एच प्रकार का एंटीजन पाया जाता है। तो ऐसे लोगों को कहते हैं आर एच पॉजिटिव या पॉजिटिव। और जिनमें ये थोड़े से लोग होते हैं जिनमें नहीं पाया जाता उनको कहते हैं आर एच निगेटिव या निगेटिव। बात समझ में आई?
जी।
जी।
क्या किसी को उसके ही ग्रुप का खून चढ़ाया जाता है है ना सर?
हाँ देखो ऋषभ, आमतौर पर तो ऐसा ही करते हैं, लेकिन कुछ खास हालात बहुत इमरजेंसी हो तो ओ नेगेटिव रक्त वर्ग के खून को किसी में चढ़ा सकते हैं। इसलिए इन लोगों को कहते हैं सर्वदाता। सर्वदाता यानी क्या? सर्वदाता, इसका मतलब ये सबको खून दे सकते हैं। लेकिन जब इनकी बारी आती है तो इनको सिर्फ अपने ही ग्रुप का खून चढ़ाया जा सकता है, किसी और ग्रुप का खून ये नहीं ले सकते।
और बाकी रक्त वर्ग वालों को?
बाकी रक्त वर्ग वालों को तो आमतौर पर तो यही करते हैं कि उनके ही ग्रुप का खून चढ़ाते हैं, लेकिन ए बी पॉजिटिव जो रक्त वर्ग वाले होते हैं उनको किसी भी ग्रुप का खून चढ़ाया जा सकता है। लेकिन हम लोग कोशिश यही करते हैं जितने चिकित्सक होते हैं कि उनको उन्हीं के रक्त वर्ग का खून चढ़ाया जाए, जिससे कि वो खून आसानी से मिल जाए। ये ये बात समझ में आई तुम्हारे?
आई पर एक बात समझ में नहीं आई, इसे बैंक क्यों कहते हैं?
क्या नहीं समझ में आया भाई? ओफो, बात मतलब वहीं अटकी है।
देखो, बैंक इसको इसलिए कहते हैं कि अगर खून को निकाला और उस वक्त उसकी ज़रूरत नहीं है तो उस खून को यहाँ ठंडे तापक्रम में 10 से 15 दिन के लिए सुरक्षित रख सकते हैं।
जी, इसका मतलब खून जब हम लोग के शरीर से बाहर निकलता है तो फिर उसे ठंडे तापमान में रखा जाता है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल ठंडे तापक्रम में रखते हैं, लेकिन चढ़ाने से पहले एक बार उसको मानव शरीर के तापक्रम तक गर्म करना पड़ता है। जानते हो क्यों? इसलिए कि अगर ठंडा खून चढ़ा दोगे तो रोगी कांपने लग जाएगा। हाँ।
सर, क्या मैं अपना रक्त वर्ग जान सकती हूँ?
अरे बिल्कुल एकदम सरल है, बस इसके लिए तुम्हें एक काम करना होगा। क्या जानते हो? प्रयोगशाला तक जाना होगा। वहाँ एक बहुत पतली बहुत पतली, मोटी नहीं, बहुत पतली सी सुई लेके तुम्हारी उंगली में यूँ चुभो दी जाएगी और फिर एक दो बूंद खून लिया जाएगा तुम्हारा, और फिर स्लाइड पे एक तरफ़ एंटीसीरा ए रखेंगे और एक तरफ़ एंटीसीरा बी रखेंगे और बीच में रखेंगे आर एच एंटीसीरा, और फिर तुम्हारा खून लेके थोड़ा थोड़ा उसमें मिलाएँगे, हिलाएँगे, फिर माइक्रोस्कोप में देखेंगे।
सर, ये एंटीसीरा क्या होता है?
अच्छा देखो तुम श्रुति ऋषभ यूँ समझ सकते हो कि एंटीसीरा जो है खून का पतला वाला, प्लाज्मा वाला हिस्सा होता है, इसमें एंटीजन नहीं होता। एंटीजन जानते हो ना, इसमें एंटीजन नहीं होता, केवल एंटीबॉडी होती है। अब जैसे ए एंटीसीरा होगा तो उसमें ए एंटीबॉडी होगी, बी एंटीसीरा होगा तो बी एंटीबॉडी होगी, और आर एच एंटीसीरा हुआ तो R H एंटीबॉडी होगी।
B antibody. R H antibody.
तो अब यूँ करके रख दिया तीनों को और एक एक बूंद खून तुम्हारा उसमें मिला दिया, हिलाया और माइक्रोस्कोप में देखा जिसमें थक्का जम जाए। समझे थक्का कैसा दिखता है जानते हो? जैसे कि खून फट गया, दूध फटते देखा ना, ऐसी फटा फटा खून दिखता है। तो जिसमें थक्का जम जाए वही तुम्हारा ग्रुप होगा। अब देखो मैं समझाने की कोशिश करता हूं, इसे देखो, ये देख रहे हो, दिखाई दे रहा?
जी।
ये ए एंटीसीरम में थक्का जमा हुआ तो ये कौन सा ग्रुप हो गया?
जी।
ए ग्रुप।
A group.
और आर एच एंटीसीरम में भी थक्का जमा हुआ तो ये कौन सा ग्रुप हुआ? ये आर एच पॉजिटिव हो गया।
Positive.
इसका मतलब ये हुआ A R H positive.
A Positive.
अच्छा आ, दूसरी देखो, दूसरी दूसरी सिचुएशन देखो, आप पहचानने की कोशिश करना। अब इसमें देखो ए में तो थक्का नहीं जमा, इसलिए ए नहीं, आर एच में थक्का जमा तो पॉजिटिव, और बी में थक्का जम गया तो बी, तो कौन सा ग्रुप हुआ?
B R H positive.
B R H positive. अब तुम्हें मैं एक और तरह की सिचुएशन दिखाता हूं, उसको देखो ध्यान से। आ, ये देखो, इसको बताओ श्रुति।
सर, इसमें तो ए वाली उसमें भी थक्का जमा है, इसका मतलब ए पॉजिटिव।
बिल्कुल ठीक, तुम्हें दिख रहा है? तुम भी देखो।
जी।
हाँ
आर एच वाली बूंद में भी थक्का जमा है, इसका मतलब आर एच पॉजिटिव।
हाँ बिल्कुल ठीक।
बी वाली उसमें भी थक्का जमा है, इसका मतलब बी पॉजिटिव। मतलब
मतलब नहीं, बी पॉजिटिव नहीं, देखो ए में थक्का जमा तो ए ग्रुप हुआ ना, बी में थक्का जमा तो बी ग्रुप हुआ, आर एच में भी थक्का जमा तो पॉजिटिव, तो
जी। जी।
A A B R H positive.
क्या हुआ? A B R H positive, यानी ये ये भी कह सकते हो कि ये ए बी पॉजिटिव है।
अब ऋषभ तुम्हारा लूँगा मैं इम्तिहान और तुम्हें बताना होगा कि ये कौन सा ग्रुप है, बताओगे? देखो,
ये क्या, इसमें तो किसी में भी थक्का नहीं जमा है।
यही तो बात है।
ये कौन सा ग्रुप है सर?
आ, देखो अब समझने की कोशिश करो। हम तो सोचे तुम बता दोगे, लेकिन तुम तो चकमा खा गए यार। इसमें जो है ए में थक्का नहीं जमा, नहीं जमा, ए नहीं, बी में भी थक्का नहीं जमा, बी भी नहीं, और आर एच में भी थक्का नहीं जमा, तो आर एच पॉजिटिव भी नहीं, तो अब ए नहीं है, बी नहीं, तो कौन सा ग्रुप हुआ?
ओ ग्रुप।
बिल्कुल यही तो मैं कह रहा था, ये है ओ नेगेटिव रक्त वर्ग, समझे? ये है ओ नेगेटिव। तो अब बात समझ में आ गई आपकी?
जी।
जी।
तो अब ये बताओ कि आज तुमने क्या क्या समझा? तुमने समझा कि खून लेते कैसे, समझा?
जी।
जी।
खून देते कैसे हैं, खून का मिलान कैसे करते हैं,
जी।
जी।
रक्त वर्ग कौन कौन से होते हैं, कौन कौन सी रक्त कोशिकाएं होती हैं, कौन से एंटीजन होते हैं, सारी बात समझ में आई कि नहीं आई?
जी। जी।
जी।